नमस्कार दोस्तों, 100 क्वेश्चन हम इस वीडियो क्लास में देखने वाले हैं, जिसमें 80 क्वेश्चन जीके के हैं और 20 मनोविज्ञान के हैं। और ये पेपर है संस्कृत विभाग वाला nd Grade GK का, जो 12 तारीख को हुआ था। ये दूसरे वाला है, एक तो हमने कर लिया है, ये दूसरी पारी वाला है। पहला प्रश्न देखें हम, इम्पोर्टेंट है, व्याख्या भी हम करेंगे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय किस पॉलिटिकल एजेंट का सिर काट कर, तो इसमें आपको याद रखना कि जो सिर काट कर घुमाया था ना, आउवा के किले के दरवाजे पर लटका दिया था। सिर काट कर नहीं, मतलब उसको टांग दिया था किले के ऊपर। तो ये मेक मॉनसन है ना, मेक मॉनसन, ऐसे मारवाड़ी में ट्रिक याद रखना कि उसको मौस के टांग दिया किले पे, तो किले पे टांग हो, ऐसे वो कहावत भी चलती है। और उधर वो आउवा का आपको पता ही है खुशहाल सिंह। जबकि जो बर्टन है, ये बर्टन का सिर काट के शहर में घुमाया था। बर्टन वो कोट है, है ना, कोट का बटन, तो वो कोटा की बात है। और ये जो मेक मॉनसन है ना, ये आउवा की बात है, ठीक है। एक जो पिछला पेपर था जिसमें एक तो इक्यावनवा सवाल था, आपके कमेंट आया कि 1935 के अधिनियम द्वारा पुनर्गठित किया गया। तो ये हम किए तो हालांकि आरपीएससी के अनुसार ये हम लगाते हैं, हो सकता है हमसे भी कोई त्रुटि रह गई हो, या कई बार आरपीएससी जैसी संस्था भी त्रुटि कर देती है। तो इसमें संघीय लोक सेवा आयोग ये 1919 वाले में ही था, फिर ली कमीशन के अनुसार 1923 में वो अनुमति मिली थी। संघीय न्यायालय तो केवल ये दो ही होगा भाई, ठीक है। तो आप इस प्रकार से कहीं आपको डाउट लगे ना तो आप कमेंट कर दिया करो। और एक ये था सत्तावनवा कि कौन से प्रधानमंत्री अपने पद की शपथ लेते समय राज्यसभा के सदस्य नहीं थे। तो राज्यसभा के सदस्य, कौन से प्रधान पद की शपथ लेते समय राज्यसभा के सदस्य नहीं थे। तो देखो इंदिरा गांधी है, वो राज्यसभा के सदस्य थी, मनमोहन सिंह भी थे। मनमोहन सिंह का तो याद रखना सबसे लंबे समय तक ये रहे ना, 2004 से लेके आगे 13-14 तक, तो ये लगातार 10 साल रहे ना, तो दोनों बार ही है ना राज्यसभा से रहे ये असम साइड से। ये गुजराल भी है। अब लक्ष्य वाली गाइड में तो ये तीन का इनाम दे रखा है, ठीक है। अब इसको दोबारा इंटरनेट पे सर्च किया ना, तो ये कर्नाटक से सीएम थे और ये भी राज्यसभा के जो है वो नहीं पूछा क्या है। देखो प्रधानमंत्री बनते समय अपने पद की शपथ लेते समय राज्यसभा के सदस्य नहीं थे, ठीक है। तो ये तो थे, ये भी थे, ये भी थे और ये देवगौड़ा भी थे। इंटरनेट पे आप सर्च करेंगे ना तो ये भी थे। तो इसलिए ये प्रश्न डिलीट होना चाहिए था हिसाब से, चारों ऑप्शन आ रहे हैं इसमें उत्तर, ठीक है ना। आप अपने स्तर पे और इस पर रिसर्च करना, ये डिलीट कर दिया था लास्ट वाले के में या नहीं किया था। डिलीट तो नहीं किया था हमने, फाइनल वाले केस से मिलाया है और के में ये मान रखा है देवगौड़ा।
चलो अब हम देखते हैं आगे, इधर चलें वापस। निम्न में स-, अ, 1923 में बंद किए गए समाचार पत्र को, यानी 23 में बंद कर दिया था, फिर उसको वापस शुरू किया तरुण राजस्थान नाम से। तो क्या नाम था वो? तो पहले था नवीन, देखो नए है, नए का ही बाद में तय बनाया, ठीक है, नए का तय बनाया, याद रखना। नवीन राजस्थान को ही फिर तरुण राजस्थान नाम से जो है उसको कर दिया था, ठीक है। मोतीलाल तेजावत जाड़ोल, जाड़ोल ठिकाने के थे। कौन सा नेता माउंट आबू के राजस्थान में विलय से संबंधित है? तो देखो माउंट आबू जो है ना, सिरोही, तो सिरोही में आपको पता ही है, सिरोही में क्या है, पहाड़ी इलाका है, भट्ट भाटे भाटे बहुत सारे, तो भट्ट है ना, तो कहाँ गए गोकुल भाई भट्ट, ऐसे ट्रिक से आप याद रख सकते हो सिरोही में। आगे हम देखें लोक देवता कल्लाजी, तो कल्लाजी की बात आए तो इसमें आ जाएगा उदय सिंह। उदय सिंह पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ में अकबर ने हमला किया था, चित्तौड़ का तीसरा साका हुआ था। जयमल और पत्ता जो है, तो जयमल के कंधे पे बैठ के युद्ध किया, याद आ गया होगा आपको, चार हाथों वाले लोक देवता। जयपुर में नाथों का प्रभाव समाप्त करके रामानंदी भक्ति परंपरा स्थापित किसने की? तो पयहारी, पयहारी याद रखते जाना आप। जोधपुर का मेहरानगढ़ दुर्ग किस पहाड़ी पर है? कई सरल सरल प्रश्न भी है, सरल प्रश्न को गलत हाथ से नहीं निकल लेना चाहिए, गलत नहीं होने देना चाहिए, लापरवाही से ध्यान रखा करें। तो ये हो जाएगा चिड़िया टूंक। घाणेराव पाली में है, गौरव सिंह घाणेराव सर भी तो पॉपुलर है ना, सब विद्यार्थियों के चहेते, तो पाली याद रह जाएगा। रिया, रिया जो है वो नागौर में है, रिया बड़ी है ना। भिनाई, भिनाई तहसील है ना अजमेर में। तो ये सब किससे संबंधित है? तो ठिकाने। तो इसमें देखो मेवाड़ तो है नहीं, ठीक है, उदयपुर साइड रह गया, हाड़ौती भी नहीं है, ढूंढाड़, तो इसका उत्तर हो जाएगा मारवाड़, ठीक है, मारवाड़ स्कूल चित्रकला शैली। अनवट, अनोटा, जरा, पोलरा, तो ये पाँव के है, पोलरा पाँव के आभूषण है, रट लेना इनको। किस संप्रदाय में पुरुषों द्वारा अग्नि नृत्य, तो जसनाथी है। एक, एक, अ, कतरिया सर, एक एग्जाम में ये पूछा गया, कहाँ कतरिया सर। कुवलय माला, जिसमें राजस्थानी मारवाड़ी का भी उल्लेख है ना, अद्योतन सूरी की, अद्योतन सूरी तो कितनी, 18 भाषाओं का नाम है। विरुद्ध छतरी राज या रासो, कौन सा सुमेलित है, मतलब तीन गलत है एक ही सही है, तो ये सही है बोल भारमली सत्य प्रकाश जोशी। तो याद रख लेना बोल भारमली सत्य, जो सत्य है वो ही बोल भारमली। प्रजामंडलों पर विचार कीजिए तो मारवाड़ और फिर कौन कौन से हैं इधर, तो इनकी स्थापना वर्ष मेवाड़ बांसवाड़ा। तो देखो मारवाड़ जो है, मेवाड़ तो बना 1938 में, मारवाड़ जो है वो बना था 1934 में, और बांसवाड़ा जो है 1943 या 44 जो है इसमें तैंतालीस, ठीक है, उन्नीस सौ तैंतालीस। तो ये बांसवाड़ा वाले में तो भूपेंद्र का नाम आता है, भूपेंद्र नाथ, है ना, याद होगा आपको भूपेंद्र। ट्रिक भी याद रह जाएगी। देखो बांस जमीन में, भूमि में उगते हैं, काफ़ी गहरी जड़ें होती है, ऐसे ट्रिक से भू भू से याद रख लेना। मेवाड़ वाले में आपको पता है मेवाड़ वालों में बल था, तो माणिक्यलाल वर्मा तो संस्थापक है और बलवंत राय मेहता जो है वो क्या है, अध्यक्ष है। मारवाड़ वाले में संस्थापक तो जो है वो मारवाड़ के है ना वो क्या व्यास जी, और अध्यक्ष जो है वो सराफ है ना, व्यास, और अध्यक्ष जो है वो सराफ, भंवरलाल सराफ। तो इसमें आप मिलान कर लेना इसको दो नंबर पर सही कालक्रम स्थापना का, तो एक दो तीन ही हो जाएगा ना इसका, तेरहवें का एक दो तीन दो नंबर, ठीक है। कौन सा कथन असंगत है? मोमासर उत्सव चंद्रभागा, चंद्रभागा वाला सही है, झालावाड़। कजली तीज बूंदी, देखो कतली बूंदी शादी ब्याह में होते हैं ना कतली और बूंदी, तो कजली तीज बूंदी। शीत और गर्म महोत्सव दोनों माउंट आबू है। तो ये जो मोमासर है ना, मोमासर, मोमासर जो है ये अपने मोमासर पड़ता है बीकानेर में, ठीक है, मोमासर उत्सव बीकानेर, तो यहाँ पे बीकानेर होगा। आगे चलते हैं। प्रथम बार सात हजारी का मनसब, सात हजार जात, छह हजार सवार और फरजंद की उपाधि, ये सब मिर्जा राजा की उपाधि, ये सब आमेर के किस शासक को, मान सिंह को। मान सिंह जो है ना, मान सिंह को अकबर ने दी थी। ये मान सिंह प्रथम है, द्वितीय तो जो एकीकरण के समय थे वो थे। मुगल और मारवाड़ संघर्ष जब हुआ तो मेवाड़ के किस महाराणा ने राठौड़ों का साथ दिया? मारवाड़ के जो राठौड़ थे तो महाराणा राज सिंह जो है उन्होंने साथ दिया था। राजस्थान लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल है, तो देखो सीधा सिंपल है ना, छह वर्ष या बासठ, छह बटा बासठ याद रख लेना। तो राज्यपाल के द्वारा नियुक्त नहीं किए जाते राजस्थान उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, राजस्थान के कैबिनेट मंत्री, ठीक है। तो क्या उत्तर हो जाएगा इसका? भाई उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश है उसका आपको पता ही है कि इनकी नियुक्ति तो जो है वो राष्ट्रपति करते हैं, ठीक है। तो ये राष्ट्रपति जो है वो होगा, ये तो शपथ दिलाते हैं। और बाकी कैबिनेट मंत्री है, आरपीएससी के अध्यक्ष है, इनकी नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा होती है। राज्यपाल इनकी नियुक्ति कर सकता है और इनको निलंबित भी कर सकता है, पर बर्खास्त करने की पावर राष्ट्रपति के पास है, आरपीएससी वाले। मुख्यमंत्री पद चार बार धारित किया किसने? राजस्थान के मुख्यमंत्री का पद चार बार, तो मोहनलाल सुखाड़िया है ना, ये सबसे लंबे समय तक रहे और चार बार रहे। देखो उन्नीस सौ तिरपन, तिरपन, चौवन, चौवन से सत्तावन, ठीक है, चौवन से सत्तावन, फिर सत्तावन से उन्नीस सौ सत्तावन से बासठ, फिर बासठ से बासठ से सड़सठ, खतरनाक रहे है ना, और सड़सठ से इकहत्तर, तो ये रह गए कुल सत्रह वर्ष, ठीक है, सत्रह वर्ष जो है ये रह गए चार बार, ठीक है। भैरों सिंह तीन बार रहे हैं, हरिदेव जोशी तीन बार रहे हैं, अशोक गहलोत तीन तीसरी बार है, शिवचरण माथुर दो बार रहे हैं, ठीक है। और तीन तीन बार रहने वालों में ये तीन ही है, एक दो तीन, ये चार बार रह गए, तीन से अधिक। एक में ये भी पूछा गया था कॉलेज लेक्चर में किसी में। हरिदेव जोशी के समय देश में आपातकाल लगा था 1977 जो था ना उस समय, तो ये देश में आपातकाल लगा था, ये इतनी खास बात है इसमें। अगली बात, भारत के संविधान के अनुसार राजस्थान के मंत्रिपरिषद में मुख्यमंत्री सहित मंत्रियों की कुल संख्या कितने से अधिक नहीं हो सकती? तो देखो 200 है ना विधानसभा के, तो 30 परसेंट का है, तीस क्या सॉरी पंद्रह परसेंट, ठीक है, वो पंद्रह दूनी तीस हो गया ना, तो मतलब अधिकतम तीस मुख्यमंत्री सहित तीस हो सकते हैं, यानी उनतीस प्लस एक, तो ये वही बात है। और कौन सा संशोधन था ये, तो ये तीस हो सकते हैं। ये था इक्यानवा संशोधन है 2003, इक्यानवा संशोधन, ठीक है, 2003 में, याद रखना, जिसमें मंत्रिमंडल की संख्या तय की गई। मुख्य सचिव में किसका कार्यकाल सबसे कम रहा? ठीक है, तो सबसे कम जो है इसमें एच एम माथुर जो है इनका सबसे कम है, और सबसे अधिक वाला भी आप देख लो बी एस मेहता, ठीक है, बी एस मेहता, तो मेहता का, का भी काफ़ी महत्व है, काफ़ी महत्ता है, ऐसे ट्रिक से याद रख लेना। तो माथुर जी तो बहुत कम रहे और मेहता सबसे लंबे समय तक, सबसे ज़्यादा समय रहे। और फर्स्ट मुख्य सचिव पूछ, पूछें तो के राधा कृष्णन, ठीक है। वैसे मुख्य सचिव का टॉपिक हमने कवर किया था अच्छे से, एक में पूछा गया था ना पिछले में कि सीनियर आईएएस, जरूरी नहीं कि ये वरिष्ठतम ही हो, वरिष्ठ होना चाहिए पर वरिष्ठतम ही हो जरूरी नहीं है। मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे, इसका भी वो पिछले में देखो धाराओं का पूछा था, तो किस धारा में मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति का प्रावधान है? <coughs> तो देखो मैंने ऐसे ट्रिक बताई थी कि दो जने आमने सामने बैठ के ऐसे नियुक्ति करते हैं ना, इंटरव्यू लेते हैं, तो बाईस में तो है नियुक्ति, ठीक है, चौबीस, चौबीस में है कार्यकाल, चौबीस है ना, कभी कितने साल रहोगे बताओ, कार्यकाल चौबीस पूछते हैं, तो ये भी तीन बटा सत्तर है, पहले पाँच बटा सत्तर था। इक्कीस में है गठन, ठीक है, इक्कीस में गठन, बाईस में हो गया इनका नियुक्ति, तेईस में है हटाना, तेईस में है हटाना। तो ये आप तीनों चारों याद कर लेना, मानवाधिकार का जो उन्नीस सौ तिरानवे वाला कानून था ना, उसके धाराएं। किस शहर में पंचायत राज प्रशिक्षण केंद्र स्थित नहीं है? तो ये सिरोही में नहीं है, बाकी अजमेर में है, डूंगरपुर में है, मंडोर में है।
विधानसभा में सदस्यों की निरर्हता कि भाई किसी एमएलए को हटाने से संबंधित, यदि प्रश्न उठता है कि राज्य विधानसभा का कोई सदस्य भारत संविधान के अनुच्छेद एक सौ इक्यानवे खंड एक में वर्णित किसी निरर्हता से ग्रस्त हो गया है, कि मान लो कोई एमएलए है, कोई विधायक है, वो अयोग्य हो गया है, है ग्रस्त हो या है या नहीं, तो यह प्रश्न विधानसभा अध्यक्ष की विनिश्चय के लिए निर्देशित किया जाएगा और उसका विनिश्चय अंतिम होगा। तो क्या विधानसभा का अध्यक्ष जो है उसी का निर्णय अंतिम होगा क्या? तो जहाँ तक मेरे ध्यान में आ रहा है निर्णय तो उन्हीं का अंतिम है, पर इसमें कोई ना कोई बीच में कोई बात फंसाई हुई है। ऐसे किसी प्रश्न पर विनिश्चय करने से पहले अध्यक्ष निर्वाचन आयोग की राय लेगा और ऐसी राय के अनुसार कार्य करेगा। तो इसमें जो माना है वो नए माना है, न तो एक नए दो सही है। तो फिर क्या हो सकता है इसमें आप कमेंट करके बताना, दोनों ही क्यों सही नहीं है, कौन सी बात है। भारत के संविधान के अनुच्छेद एक सौ निन्यानवे के अंतर्गत दी गई धन विधेयक की परिभाषा में कौन सा सम्मिलित नहीं है? तो देखो धन विधेयक में क्या क्या आ जाता है। एक तो अनुच्छेद एक सौ निन्यानवे में है परिभाषा, है ना, निन्यानवे का फेर, ऐसे धन का कहते हैं ना कि निन्यानवे का फेर, ठीक है। अब आप याद कर लो, विधेयक जो राज्य सरकार द्वारा कर के अधिरोपण का हो, कोई कर लगाया जा रहा हो, कोई कर हटाया जा रहा हो, उत्साधन परिहार उसको रोका जा रहा हो, परिवर्तन, यानी कर से संबंधित, पहली बात तो ये आ गई धन विधेयक में। दूसरी चीज़ है विधेयक जो राज्य द्वारा धन उधार लेने के मामले में हो, तो ये भी धन विधेयक है। विधेयक जो राज्य की संचित निधि या आकस्मिक निधि के मामले का हो तो भी धन विधेयक है, ये नहीं है। चौथा, विधेयक जो किसी स्थानीय प्राधिकारी या निकाय द्वारा, जैसे मान लो कोई पंचायत है या नगर पालिका है, द्वारा स्थानीय प्रयोजन के लिए जो खर्च किया जाए, लिया जाए, तो वो धन विधेयक में नहीं आता है, ठीक है। तो एक सौ निन्यानवे अनुच्छेद याद रखना। तो किसी प्रकार का कोई कर वगैरह लगाया जाए स्थानीय निकाय के द्वारा तो वो धन विधेयक में नहीं आएगा। राजस्थान में पंचायती राज के संबंध में कथन एक दो तीन, देखो कथन एक दो तो इतना याद रहता नहीं है, कितना ही पंचायत राज पढ़ लो तो भी, कि जोधपुर, भरतपुर, जयपुर, सिरोही, उदयपुर और करौली रियासतों ने पंचायतों पर कानून बनाए, कि कोई ना कोई जिले का नाम मिस हो ही जाता है। दूसरा, बीकानेर राज्य का अपना ग्राम पंचायत अधिनियम बहुत पहले उन्नीस सौ अट्ठाईस में था, चलो ये तो मान लो सन का मामला। तीसरा है उन्नीस सौ उनचास में <clears throat> राजस्थान पंचायत अधिनियम बनाया गया और पूरे राज्य में ग्राम पंचायतों की स्थापना की गई। तो देखो उन्नीस सौ उनचास में ये नहीं बनाया गया था, ठीक है, उन्नीस सौ उनचास या नहीं होगा। यहाँ क्या सन होगा आपको ध्यान में है तो आप कमेंट करना। <clears throat> तिरपन था शायद, याद आ रहा है पिछले पेपर में। तो इसमें देखो यहाँ पे बात क्या है कि इसको आप कैसे <clears throat> याद रख सकते हो।
कि तीसरा जो है ना उन्नीस सौ उनचास तो है ही नहीं, क्लियर है, तो ये कथन तो होगा नहीं। तो कई बार देखो अब तीसरा इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, तो ये एक और दो भले याद ना हो तो भी ऐसे आप थोड़ा सा लॉजिक लगा के सही कर सकते हैं। निम्नांकित में से कौन राजस्थान रत्न अवार्ड, तो ये करंट अफेयर में हमने पहले भी पढ़ाया था, अभी भी पढ़ा दिया है। तो छह लोग थे जिसमें डी आर मेहता नहीं है, मालू जी है, निजाम है, लोढ़ा है, ठीक है। उसके अलावा लक्ष्मी मित्तल, लक्ष्मी निवास मित्तल है ना, वो है। और एक वो जो न्यायाधीश है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में है ना, वो, वो है। देखो इनके मैं आपको नाम लिखा देता हूँ, क्या पता वापस घूम के आ जाए। भंडारी है ना, भंडारी जी हैं। और एक है अग्रवाल, अनिल अग्रवाल, ये बिजनेसमैन अनिल अग्रवाल, ठीक है। तो ये आप याद रख लेना, लक्ष्मी मित्तल, भंडारी, लोढ़ा, चीनकाफ निजाम और केसी मालू, छह लोगों को मिला था। राजस्थान ई व्हीकल पॉलिसी 2022, तो पाँच साल है 27 तक। देवेंद्र झाझड़िया को अब तक पैरालंपिक का पूछा है, भाई ओलंपिक के साथ पैरालंपिक होते हैं, पैरालंपिक खिलाड़ी है ये, कितने पदक हासिल किए हैं? तो इन्होंने तीन किए हैं। देखो एक तो 2004 में एथेंस ओलंपिक हुआ था, ठीक है, उसके बाद में 2008 में और 12 में ये नहीं ले पाए। 2016 में रियो में हुआ था क्या, रियो, रियो डी जेनेरो में हुआ। और अभी 2020 में जो है वो जापान में टोक्यो में हुआ, ठीक है। तो सभी में इन्होंने यहाँ तो लिया इन्होंने गोल्ड, यहाँ भी लिया इन्होंने गोल्ड और यहाँ पे लिया सिल्वर। तो तीन पदक जो है इन्होंने ले लिए। और अभी इनको पद्म विभू, पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म भूषण अवार्ड जो है वो इनको मिला था, पद्म भूषण, ठीक है, याद रखना। I S F R 2021 के अनुसार राजस्थान में वन का कुल कार्बन स्टॉक, तो ये प्रश्न तो ऐसे होते हैं जो छोड़ने वाले होते हैं ना, सारे सौ में से सौ से ही थोड़ी करके आने हैं। तो ये जो कार्बन स्टॉक है 110.7 मिलियन टन। दिसंबर 2021 तक राजस्थान की कुल अधिष्ठापित, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ऐसा प्रश्न पूछा जाता है, बिजली का पूछा जाता है, दो तीन एग्जाम्स में पूछा गया है। तो इसका जो उत्तर है ना, इसमें तो ये तेईस हज़ार तीन सौ इक्कीस है, यानी दिसंबर 2021। अब आपको नया डाटा लिखा दें, नया डाटा अभी तक ये है नवंबर 2022, जो अभी वाले आर्थिक समीक्षा है ना, तो इसमें तेईस हज़ार तीन सौ इक्कीस है ना, इसमें दे रखा है चार सौ सत्तासी, तेईस हज़ार चार सौ सत्तासी मेगावाट, ठीक है, या फिर ऐसे आ जाए मान लो तेईस पॉइंट अड़तालीस गीगावाट, ठीक है, ये है बिजली की क्षमता इसकी, ठीक है। तो तेईस हजार, तेईस हजार चार सौ सतासी कुल ऊर्जा की क्षमता है राजस्थान की मेगावाट में, ठीक है। और गीगावाट में तो बीच में पॉइंट लग जाएगा तेईस पॉइंट अड़तालीस, तो याद रह जाएगा आपको मेरे ख्याल से, पूछा जा सकता है दोबारा, कोई भरोसा नहीं है, पूछ लें। कौन सा खेल राजीव गांधी ग्रामीण खेल में नहीं था? तो इसमें फुटबॉल नहीं था। देखो आपको पता है कि गांव में फुटबॉल के लिए तो कितना बड़ा मैदान चाहिए, है ना, तो वो संभव नहीं था। तो वॉलीबॉल, टेबल टेनिस, खो खो, ये सब थे। बजट, किस बजट में महिला निधि, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लेना, बाईस तेईस, बाईस तेईस, अब तो तेईस चौबीस आ गया बजट, तो बाईस तेईस, ठीक है। कथनों को ध्यान से पढ़ें। सतत विकास लक्ष्य सत्रह वैश्विक लक्ष्यों का संग्रह है, है ना, वो सत्रह लक्ष्य। और भारत के राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को चार श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है, achiever, front runner, performer, aspirant. बारह राजस्थान का एकमात्र एस्पिरेंट श्रेणी का जिला है। तो ऐसे प्रश्नों में देखो इतना गहराई से याद तो नहीं होता, कई बार कि तीनों ही सही ऐसे मान लो नाम लेके लगा दो तो लगा दो तो लगा ही दो, है ना। तो इसमें जो है तीनों ही सही है ना, ठीक है। आगे पर यह बात हर जगह लागू नहीं होती है ना। राजीव गांधी किसान बीज उपहार योजना रबी 2022-23 के संबंध में, ठीक है, तो कथन एक है, यह योजना राजस्थान के बीज निगम द्वारा क्रियान्वित की जा रही है, लग रहा है सही सा। प्रत्येक जिले में 111 किसानों को लॉटरी के माध्यम से उपहार दिए जाएंगे। तो देखो लॉटरी वाला सिस्टम शायद नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पे क्या है माना इन्होंने, कथन एक ही सही है भाई, ठीक है। और कौन सा राजस्थान ग्रामीण आजीविका विकास परिषद जो है ना, राजीविका का अधिकार प्राप्त समिति का अध्यक्ष है कौन? तो यानी इस परिषद का अध्यक्ष कौन है? तो मुख्य सचिव जो है ना, मुख्य सचिव जो है वो है। दक्षिण अमेरिका में कौन सा एकमात्र देश है जिसके अटलांटिक और प्रशांत दोनों समुद्री तट रेखाएं? तो दक्षिणी अमेरिका जो है ना, दक्षिणी अमेरिका देखो ऊपर में तो है ये उत्तरी अमेरिका हो गया, और फिर नीचे जो है ना वो दक्षिणी अमेरिका हो गया जिसमें ब्राज़ील है। तो यहाँ पर वो देश है जिसका क्या नाम है, प्रशांत दोनों तटरेखाएं हैं। तो ये वो देश है इसका कोलंबिया, जो कोलंबिया है ना, तो कोलंबिया जो है ना ये यहाँ पड़ता है कोलंबिया इस साइड में। तो इसके क्या है, इधर तो आ जाता है अटलांटिक एस की आकृति का, इधर आ जाता है प्रशांत, तो दोनों के टच हो जाता है, जैसे अपने भीलवाड़ा और आदि की सीमा होती है ना दो राज्यों की, उस हिसाब से। तो ये आपको ध्यान रखना इसका। फिर है फेरल के नियम के अनुसार गृह पवनें सर्वाधिक विक्षेपित जो है वो होती है, तो ध्रुवों के पास सबसे ज़्यादा विक्षेपित होती है।
कौन से कारक जलवायु परिवर्तन के लिए उत्तरदायी है? सौर धब्बे, एल नीनो, बाह्य घटनाएं, अनाच्छादन। तो इसमें क ख और ग तीन ही है, ठीक है, चौथा नहीं है ना। आच्छादन तो हो जाता पर अनाच्छादन है ना, इसलिए। किस महाद्वीप की जनसंख्या सबसे कम है? ठीक है, यहाँ दिए गए हैं उसमें। तो यहाँ पे अफ्रीका के देखो अच्छी खासी, यूरोप की भी अच्छी खासी है, दक्षिणी अमेरिका जो है उसकी कम है, दक्षिण अमेरिका इसमें आ जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। विश्व प्रवासन रिपोर्ट 2020 के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय प्रवासियों की जनसंख्या लगभग है, तो ये है एक सौ दो सौ इक्यासी मिलियन। हिमालय चोटियों का निम्नलिखित में से कौन सा एक दक्षिण से उत्तर की ओर सही है? तो देखो इसमें सबसे पहले जो है ना दक्षिण से उत्तर की ओर, जैसे भारत का अगर हम मैप देखें इस हिसाब से, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये ऐसे श्रेणियाँ हैं पर्वत। तो इसमें जो शुरुआत वाली जो है ना वो है पीर पंजाल, शुरुआत जो है वो पीर पंजाल है, ठीक है। तो ये पीर पंजाल, उसके बाद में जास्कर, उसके बाद में लद्दाख और उसके बाद में काराकोरम। इस प्रकार से पर्वतों की जो श्रेणियां हैं वो इनका क्रम है। कौन सा स्थान दक्षिण पश्चिम मानसून में सबसे पहले वर्षा प्राप्त करता है? तो देखो इसमें जो है ना, कक्षा नौ की किताब में दे रखा है पूरा मानसून का डेट भी, आपको भी फोटो दिखाएंगे। तो कोलकाता, मुंबई, रांची, अगरतला, तो इसमें आ जाएगा देखो अगरतला, त्रिपुरा की जो राजधानी है ना वो। तो देखो जैसे ये कोलंबिया है, बोगोटा इसकी राजधानी है, और इधर जो है आप देख पा रहे हैं, इधर तो है प्रशांत महासागर, ये पनामा यहाँ से संधि है, इससे वो जुड़ता है उत्तरी अमेरिका से, और ये वेनेजुएला देश है, ये ब्राज़ील है। तो इधर जो इसका हिस्सा है ना, इधर वाला, यहाँ पे इसके जो अंटार्कटिक है, अंटार्कटिक नहीं अटलांटिक, ठीक है, प्रशांत अटल हिंद है ना, तो अटलांटिक, इधर अटलांटिक जुड़ रहा है इसके महासागर, इधर प्रशांत जुड़ रहा है। दूसरी हम देखें फोटो, ये है जैसे काराकोरम वगैरह श्रेणियाँ, तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा, ये कक्षा नौ की किताब का है, ये ये काराकोरम है, ये लद्दाख है, ये जास्कर है। तो काराकोरम एकदम उत्तर की साइड है कश्मीर की, बीच में लद्दाख, जास्कर और पीर पंजाल नीचे पंजाब की तरफ पीर पंजाल। और एक और दिखाते हैं आपको, ये देखिए जैसे मानसून, तो मानसून में जैसे ये भी कक्षा नौ की किताब में दे रखा है कि एक जून केरल से आता है लगभग, पाँच जून यहाँ, दस जून मुंबई के आसपास, पंद्रह जून ये, एक जुलाई के राजस्थान वाला हिस्सा और पंद्रह जुलाई ये जैसलमेर वाला। अब इधर आप देखो उन्होंने क्या पूछा, अगरतला, फिर कोलकाता भी दे रखा था, मुंबई दे रखा था कि सबसे पहले मानसून, केरल नहीं दिया ऑप्शन में, तो मुंबई में तो लेट है। और यहाँ पे देखो कोलकाता, कोलकाता में भी पाँच जून के लगभग हिस्सा दे रखा है। अब आप सोचेंगे इतना किसको तारीख याद रहेगी, बात तो सही है वैसे, पर थोड़ा सा इस पे नज़र डाली हुई हो ना सभी लाइनों पे, तो यहाँ देखो एक जून ही, मतलब बात तो इम्पोर्टेंट ही ली है वैसे कि भाई एक जून केरल, यहाँ ध्यान दे दिया पर यहाँ ध्यान नहीं दिया। तो एक जून में देखो बांग्लादेश में अपने ऐसे ऐसे घूम के एक जून, तो ये कौन सा इलाका है, त्रिपुरा, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, तीनों को मिला के त्रिपुरा से ट्रिक से याद रखा करो। तो ये वाला त्रिपुरा है, ये यहाँ मेघालय है। तो त्रिपुरा जो है, त्रिपुरा में से कर्क रेखा भी गुजरती है, तो अगरतला त्रिपुरा की राजधानी है, तो अगरतला यहाँ पे होगा। रांची का तो कोई मतलब नहीं, तो जो ऑप्शन थे ना उस हिसाब से। अब आप देखो इसमें कोलकाता, मुंबई, रांची, अगरतला, समझ गए ना। निम्नलिखित से कौन सी नदी ब्रह्मगिरी की पहाड़ी से निकलती है, तो नदी का भी है इसमें, नदी का भी जो है यहाँ पे इसमें देखो, जैसे ये है गोदावरी नदी, यहाँ पे गोदावरी, ये है कृष्णा और ये कावेरी। तो जो कृष्णा नदी जो है, कृष्णा नदी ब्रह्मगिरी की जो पहाड़ी है वहाँ से निकलती है, ठीक है। तो इसमें आगे आ जाएगा ऑप्शन कृष्णा उत्तर हो जाएगा इसका। समुद्र तल से अगला हम देखते हैं, सॉरी कावेरी होगा इसका, कृष्णा नहीं होगा, ब्रह्मगिरी की पहाड़ी, क्षमा चाहते हैं, कावेरी होगा इसका, ठीक है, कावेरी वो नीचे वाला ऑप्शन। अब है समुद्र तल से 500 से 1370 मीटर की ऊंचाई वाले पश्चिमी घाट के पश्चिमी भाग पर पाए जाते हैं। समुद्र तल से ये ऊंचाई है पश्चिमी घाट के पश्चिमी भाग पर, तो पश्चिमी घाट में जो वन है वो गर्म इलाका तो है उष्णकटिबंध, और आर्द्र पर्णपाती उपोष्ण उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदाबहार वन, ठीक है, ये सदाबहार वन जो है वो इसमें पाए जाते हैं, ठीक है, क्योंकि इनके पत्ते जो है ना वो बारह महीने हरे भरे रहते हैं, झड़ते हैं मगर वो एक साथ नहीं झड़ते, और इनकी ऊंचाई जो है वो काफ़ी होती है, अधिकतम साठ मीटर तक ऊंचे होते हैं वृक्ष। तो ये अपने एक तो पश्चिम का तट, एक आसाम वाला और वो इलाका पूर्वोत्तर, यहाँ जैव विविधता भी ज़्यादा पाई जाती है।
किस राज्य की पवन ऊर्जा क्षमता सर्वाधिक थी? मार्च की बात है तो गुजरात की थी, मगर अब की बात करें तो राजस्थान की है, याद रखना। सौर ऊर्जा के मामले में नहीं, पवन ऊर्जा का पूछा है क्या? अच्छा, सौर ऊर्जा में तो राजस्थान है, तो पवन ऊर्जा का फिर देखना पड़ेगा। कौन सा उद्योग आठ प्रमुख उद्योगों के मासिक सूचकांक के निर्माण में शामिल नहीं है? तो ये कपड़ा उद्योग जो इसमें शामिल नहीं है। भारत के शीर्ष दस निर्यात गंतव्यों में मलेशिया को प्रतिस्थापित करके स्थान बनाया है, तो किसने बना लिया है? बेल्जियम, ठीक है, बेल्जियम। विदेश व्यापार से संबंधित कथन, अप्रैल नवंबर 2021 में संयुक्त राज्य अमेरिका शीर्ष निर्यात गंतव्य रहा, ये भी भी है। सर्वाधिक निर्यात वस्तुएँ पेट्रोलियम उत्पाद रही, ये भी भी है। तो दोनों ही जो है सही है, ठीक है ना, दोनों ही सही है। आगे, भारत में केंद्र सरकार किसकी सिफारिशों के आधार पर 22 अनिवार्य कृषि फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य निश्चित करती है? ये कृषि वाले में हमने देखा था कि फसलों का ये भी अलग से पूछा जा सकता है कितनी, बाईस, दो दो है ना, बाईस। और कौन न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी जो है वो कौन जारी करता है? तो कृषि लागत और कीमत आयोग। भाई लागत और कीमत वही करेगा ना। भारत सरकार के द्वारा अक्टूबर 2021 में अधिसूचित सात पीएम मित्र, मित्र जो है ना, इसका भी हमने cuurentgk में पढ़ा था, एम I T R A, तो ये जो है ना वो उससे संबंधित है, कपड़े से संबंधित, <clears throat> उसको टेक्सटाइल बोलते हैं ना, टेक्सटाइल उद्योग। तो ये किससे संबंधित है? टेक्सटाइल आ जाएगा इधर। वस्त्र उद्योगों के पीएम मित्र का नाम आ जाए ना तो वस्त्र उद्योगों से संबंधित है, ठीक है। <clears throat> अगली बात करें कि 1919 के प्रावधान के अंतर्गत विधानसभा में गैर निर्वाचित सरकारी सदस्यों की संख्या तो 26 थी, ये आप याद कर लेना, एबीसीडी में 26 अक्षर होते हैं, रट लेना। 1935 के अधिनियम में तीन सूचियां थी जिनमें केंद्र और प्रांतों के मध्य शक्तियों के विभाजन का प्रावधान था। किस अनुसूची में तीन सूचियां थी? अनुसूची के अंदर तो अनुसूची सात है इसका, जिसमें तीन सूचियां थी। गांधी जी ने हरिजन यात्रा कब प्रारंभ की? अब तारीख पूछ ली, तारीख किसको याद रहती है इतनी, है ना। तो सात नवंबर 1933। अब ये प्रश्न दोबारा कोई पूछ ले तो भले तारीख याद रह जाए, सात नवंबर 1933। मौलिक कर्तव्यों को सिखाने संबंधी सुझावों को कार्यान्वित करने वाली समिति के अध्यक्ष justice J S Verma, justice J S Verma. कौन भारत के संविधान के बयालीसवें संशोधन द्वारा, जिसमें कि वो कर्तव्य जोड़े गए थे ना, अंतःस्थापित नहीं किया गया है। तो प्रत्येक भारत का नागरिक का कर्तव्य होगा सामाजिक संस्कृ-, सामाजिक संस्कृति, ये उस पेपर में पूछा गया था। पर्यावरण का संरक्षण, वन वन्य जीव, सहकारी समितियों का नहीं है इसमें, सहकारी समितियों का कोई नहीं है। और विधिक तंत्र इस प्रकार काम करे कि समान अवसर, तो इसमें जो उत्तर है वो तीसरा ही हो जाएगा, इसमें सहकारी समितियों वाला ही हो जाएगा, ठीक है। तो यही होगा इसका। तो ये कर्तव्य से कोई ऐसा नहीं है कर्तव्य कि राष्ट्रपति अन्य कोई लाभ का पद धारण नहीं करेगा, ये किस अनुच्छेद में है? अब ये बड़ी बात है कि उनसठ याद रह जाए, अब उनसठ के अंदर और पूछ लिया इन्होंने, तो जो है इसमें उनसठ का दो है, इसमें उनसठ का दो, ठीक है। ये राजनीतिक दल शब्दावली का उल्लेख, ये इंपॉर्टेंट है। राजनीतिक दल जो है उसके बारे में टॉपिक भी आपके अलग से हैं, तो कहाँ पर है राजनीतिक दल शब्द का प्रयोग, तो ये पिचहत्तर एक ख है, ठीक है। अगला जो है ना इधर वाला, ये आप इंपॉर्टेंट है, याद रखना इसको, पिचहत्तर एक ख। पूर्व प्रधानमंत्रियों पर विचार करें, सात नाम दे दिए, कौन सा विकल्प उनके कार्यकाल का सही आरोहिक का, आरोहिक मतलब बढ़ता हुआ कि भाई पहले कौन था बाद में कौन था, ठीक है। तो इसमें मैं सभी के सन लिख देता हूं, तो आप इनको याद रख लेना। पीवी नरसिम्हा राव जो है ना उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ छियानवे तक रहे और इस समय एलपीजी की बड़ी घटना हुई थी, उदारीकरण, वैश्वीकरण, निजीकरण। बीपी सिंह जो है वो राजीव गांधी के बाद बने थे उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ नवासी से नब्बे, ठीक है। उसके बाद में जो इंद्र कुमार गुजराल है वो सत्तानवे अठानवे में बने थे। इनका भी आया था ना वो क्वेश्चन, हमने देखा था पहले राज्यसभा वाला वो। और चंद्रशेखर जो है वो नब्बे से इक्यानवे तक थे, उन्नीस सौ नब्बे से इक्यानवे। और अटल बिहारी वाजपेयी जो है वो उन्नीस सौ छियानवे में बने थे मई में, तेरह दिन ही रहे थे ये, उसके बाद में सरकार गिर गई थी। फिर ये अठानवे में वापस आए थे। एच डी देवगौड़ा जो है वो छियानवे से उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे बने, ठीक है। तो इस हिसाब से जो है ना अब आप इनका आराम से क्रम देख सकते हो। भले ये प्रश्न ऐसे तो रिपीट ना हो, पर कुछ का कार्यकाल आपको याद रह जाए ना तो फायदा ही है। यानी इसमें देखिए आप कि पीवी नरसिम्हा राव है, उससे पहले बीपी सिंह थे, फिर जो है नब्बे, फिर नब्बे से इक्यानवे चंद्रशेखर, चंद्रशेखर के बाद में नरसिम्हा राव। इस प्रकार से आप थोड़ा सेट कर लेना। तो पूरी लिस्ट तो हम पढ़ने बैठते याद नहीं होते, पर टुकड़ों में थोड़े थोड़े करते हैं ना कभी कभी तो याद हो जाता है। राजनीतिक दल और स्थापना वर्ष मिलान करना है तो बसपा, बसपा उन्नीस सौ चौरासी कांशीराम, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी माकपा, तो ये भी अभी राष्ट्रीय पार्टी आपको पता होगा, राष्ट्रीय पार्टी याद रखना ना, ये है उन्नीस सौ चौंसठ। जम्मू और कश्मीर नेशनल और द्रविड़ मुनेत्र कड़गम, ठीक है। तो ये दो को मिलने से हालांकि मिल तो जाएगा उत्तर, फिर भी आप इसको देख लो जैसे याद रह जाए इसमें आपके। पहले में ख, ठीक है, पहले में ख हो गया, दूसरे में है क, तो ये उन्नीस सौ उनचास है, ठीक है। अब जो बच गया तो उन्नीस सौ उनचालीस जम्मू कश्मीर वाली है।
Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry FICCI की स्थापना किस वर्ष की गई? 1927। याद रखना ये एक दबाव समूह है। राजनीतिक दल और संस्थापक कौन सा सम्मिलित नहीं है? तो भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी जो है ना, मार्क्सवादी सीपीआईएम, ये जो कि एक राष्ट्रीय पार्टी है, तो इसके एम एन रॉय नहीं है, इसके हैं वो श्रीपाद अमृत डांगे, 1964 में स्थापना हुई थी और श्रीपाद अमृत डांगे जो है वो इसके संस्थापक है मार्क्सवादी पार्टी के। एम एन राय तो केवल माकपा के हैं। रा-, रांकापा जो है अभी राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा हट गया है, तो शरद पवार ये थे। अखिल भारतीय तृणमूल इसका भी दर्जा हट गया, ममता बनर्जी है। नेशनल पीपुल्स पार्टी इसको राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया गया है अभी, तो इसके पी ए पूर्णो एजितोक संगमा, पी ए संगमा इसके संस्थापक है। ठीक है, तो हमने कितने क्वेश्चन देख लिए, आगे और देखते हैं, चलने देते हैं गाड़ी। यूएन शांति अभियान के संबंध में कौन से कथन सही है? ठीक है, तो इसमें है ना ये सारे जो है वो सही होने चाहिए, सभी सही है तो आप इनको रट लो, सीधे देख लो। 29 मई को अंतर्राष्ट्रीय यूएन शांति अभियान दिवस के रूप में मनाया जाता है। यूएन चार्टर का अध्याय 6 विवादों के शांतिपूर्ण समाधान के लिए है। अध्याय 7 में शांति के उल्लंघन पर कार्रवाई का है। शांति अभियान का कोई स्पष्ट उल्लेख नहीं है। ठीक है, तो ये चारों ही सही है। कौन सा वैश्वीकरण की विशेषता है? तो देखो उपभोक्तावाद, एक रूपता और विप्रादेशीकरण। प्रादेशिकरण का मतलब एक ही जगह का हो गया तो पूरा, तो तीनों ही है इसमें। ठीक है, तो ये है ना 64 में ये आगे संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के एक अस्थायी सदस्य के रूप में भारत के 2 साल का कार्यकाल 21 से 22 हुआ था और अब तक भारत 8 बार रह चुका है, कंप्लीट हो गया है। का समग्र उद्देश्य नॉर्म्स। अब ये जो है ना N O R M S, इसकी फुल फॉर्म पूछ ली भाई, ये तो अब कम ही ध्यान में आता है चीज़ें ऐसी। न्यू ओरिएंटेशन 3 नंबर है ये, new orientation for a reform multilateral system. किसने सिंधु जल समझौता, इसमें 80% पानी का उपयोग पाकिस्तान करेगा, 20% भारत करेगा। ठीक है, ये बात हुई थी। तो जवाहरलाल नेहरू और मोहम्मद अयूब खान उस समय वहाँ का प्रधानमंत्री था। अरावली के पर्वत शिखर है, तो एक तो आप ऐसे ट्रिक याद रख सकते हैं, गुरु से आशा रखो। और अब आजकल क्या वो आशा वाला भी चेंज हो गया, अब दिलवाड़ा इसमें आती है नए डाटा में। तो आप इन पांचों का हम देख लेते हैं। ये 1722 है, उसके बाद में शेर है पंद्रह सौ सत्तानवे, ठीक है, सभी का मैं लिख देता हूँ। और उसके बाद में जो है तीन नंबर पे है दिलवाड़ा चौदह सौ बयालीस। तो शेर गुरु का दिल जो है, गुरु शेर दिल है, गुरु शेर दिल है, ठीक है, ऐसे कोई मामूली चीज़ नहीं है, गुरु शेर दिल है। तीन तो ये याद हो गई आपको। उसके बाद में तेरह सौ अस्सी ये अचलगढ़ का है, और बारह सौ चौबीस ये जो है वो कुंभलगढ़ का है। तो इसका उत्तर जो है वो एक नंबर ही हो जाएगा। जरगा भी यहाँ लिख देते हैं एक जरगा, तो जरगा जो है वो है चौदह सौ इकतीस। तो जैसे देखो ये चार नंबर पे आ जाती है इस हिसाब से जरगा। तो गुरु शेर दिल है और लोगों को जगाते हैं, दूसरों को जगाते हैं, ऐसे ट्रिक से याद रख लेना। अगली बात ये हो गया राजस्थान के दक्षिणी पूर्वी पठारी भाग में औसत वार्षिक वर्षा हाड़ौती वाला, तो इसकी औसत वार्षिक वर्षा तो दो नंबर जो है 80 से 120 के मध्य, ठीक है। ये नदियां चंबल, चंबल की आपको पता है परवन, माही की अनास, चाप, साबरमती और बनास, बनास की खारी, बांडी है ना, मोरेल, कोठारी, साबरमती की वाकल, मानसी वाकल वगैरह है ना, हतमती, तो ये आ जाएगा इसमें। उत्तर के टिक लगाऊं क्या, एक नंबर, ठीक है। आगे 2011 की जनगणना के अनुसार 90% से अधिक राजस्थान की कुल जनजातीय जनसंख्या, मेरा जनजातियां है भील, मीणा, गरासिया, सहरिया, उनमें 90% कौन से है मेन मेन, तो दो ही है, मीणा और भील जो है वही है अपने 90%, ठीक है। शुष्क सागवान, ये प्रश्न पॉपुलर प्रश्न है, ट्रेडिशनल प्रश्न है, तो ये दक्षिण राजस्थान या बांसवाड़ा, शुष्क सागवान। राजस्थान राज्य के पशुपालन विभाग द्वारा गोवंश प्रजनन हेतु गोपाल कार्यक्रम, पुराना प्रश्न पूछ लिया है, ठीक है। कहाँ था? राज्य के 10 दक्षिण पूर्वी जिलों में था, ठीक है। तो ये जो है 1990 और इक्यानवे, नब्बे और इक्यानवे, ऐसे कई कई बार पुराने ट्रेडिशनल क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान के शहरी क्षेत्रों में महिला साक्षरता, तो शहरी क्षेत्रों में महिला साक्षरता जो है वो सत्तर पॉइंट तिहत्तर, ये है 70, याद रख लेना। लोको तथा कैरिज वर्कशॉप अवस्थित है, तो ये है अजमेर में लोको। आगे हम देखें तो राजस्थान में अफीम, तो अफीम आपको पता है चित्तौड़गढ़, झालावाड़, जो ये इलाका है वो हो जाएगा। उसके बाद में ग्रामीण पर्यटन स्थल, तो जैसे शेखावाटी है तो ये ताल छापर है, है ना, चूरू, सीकर, चूरू, हमारे चूरू में। मारवाड़, हाड़ौती, मेवाड़, मेवाड़ में ये हल्दी घाटी, और ये जीण माता भी इधर इसके ये कॉलम में ये यहाँ आगे आएगा ऐसे इसके, ठीक है। और हाड़ौती में हो गया राम, और कौन सा बचा इसमें, मारवाड़, मारवाड़ में ये ओसियाँ हैं, ठीक है। और हाड़ौती में ये रामेश्वर महादेव है, ठीक है। छिहत्तर, छिहत्तर में आप इसके टिक लगा देते हैं। ये, ये Telegram पे और भेज देंगे PDF, रिवीजन कर लेना आप। प्रतिहारों की कितनी शाखाएं थी? 26। मोहनोत नैण सिंह ने किया ना इसका उल्लेख। सबसे प्राचीन मंडोर वाले प्रतिहार थे, है ना। उसके बाद में आहड़ का उन्नीस सौ तिरपन में, तो ऐसे आहड़, ऐसे अक्षय कीर्ति व्यास, ठीक है। अगली बात, अजमेर की स्थापना के पूर्व चौहानों की राजधानी, तो सपाद लक्ष्य सांभर, वही है ना। अलाउद्दीन ने जालोर पर हमला किया तो वहां पे कौन सा वंश था? सोनगरा वंश है, उसका अंत हो गया था। अब आ जाती है मनोविज्ञान। सरल ही है, अपने सामाजिक विकास की प्रक्रिया में बालक समूह बनाता है, तो कौन सी अवस्था में? बाल्यावस्था, गैंगेज है ना, गैंगेज, टोली एज इसको बोलते हैं। उसके बाद में प्राणी के वांछित व्यवहारों के लिए पुनर्बलन, पुनर्बलन के ऊपर बल किसने दिया है? तो स्किनर ने दिया है, तो स्किनर इसका उत्तर हो जाएगा, ठीक है, बी एफ स्किनर। अच्छा, ई एफ और बी एफ, ओहो ये हो रहा है क्या इसमें? तो यहाँ पे जो है बी एफ स्किनर ही है अपने। अधिगम धीरे धीरे होता है, न कि अंतर्दृष्टि युक्त। धीरे धीरे होता है, अभ्यास से, प्रयास से, त्रुटि से। तो ये कहने वाला कौन है आपको पता ही है, तो ये हो जाएगा थार्नडाइक, है ना। और अधिगम, अब अगला प्रश्न देखो, या अंतर्दृष्टि नाम है, अगला अंतर्दृष्टि का पूछ लिया। अंतर्दृष्टि द्वारा अधिगम, अब कई बार एकदम सरल ही देते थे साइकोलॉजी, तो अंतर्दृष्टि वाला आपको पता ही है, कोप का कोलर वो। सोलह वाला तो ये केटल का है, सोलह व्यक्तित्व है। जुंग तो अंतर्मुखी और बहिर्मुखी, ये आप जानते हो अच्छे से, ठीक है। तो ये भी इन्होंने एकदम मतलब पॉपुलर क्वेश्चन दे दिए। थेमेटिक टी ए टी, तो टी ए टी है ना, टी ए टी मारवाड़ी में मैं कई बार याद करवाता हूँ, ये है टाट। तो टाट होता तो बकरी, बकरी को बोलते हैं टाट। तो क्या है, कई बार मार देती है ना सींग से, तो मारगन और मुर्रे, तो इसे आप कभी नहीं भूलोगे ना। तो ये थेमेटिक है। तो ये प्रक्षेपी प्रक्षेपण हो गया, कार्ड वार्ड वो दिखाए जाते हैं उस हिसाब से।
अगला है थार्नडाइक, तो बहुकारक सिद्धांत, बहुतत्व बहुकारक, बहुत सारे कारक इसने बताए थे ना। बुद्धि मापन के लिए बुद्धि लब्धि शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? तो यानी एकदम पूरे स्टैंडर्ड वो पॉपुलर क्वेश्चन होते हैं ना पुराने एकदम शुरुआत के फैक्ट वाले, वो पूछ लिए। स्टर्न, ठीक है, बुद्धि लब्धि शब्द का प्रयोग स्टर्न। यदि एक बालक की वास्तविक आयु बारह वर्ष छह माह है और मानसिक आयु अठारह वर्ष है, तो वास्तविक आयु बारह और मानसिक भी अठारह बराबर होता तो तो वो सामान्य होता, कम होता तो पिछड़ा होता। तो यहाँ पे तो बहुत फर्क है ना, बारह और वैसे अठारह, तो प्रतिभाशाली सीधा सीधा ही दिख रहा है। वैसे आप निकाल मावा, मावा है ना, मावा सौ रुपये किलो, मानसिक बटा वास्तविक गुणा सौ। यदि कोई बालक निष्पादन में श्रेष्ठता को प्राप्त करना चाहता है तो उसमें कौन सा अभिप्रेरणक बल कार्य करे, करता है? निष्पादन परफॉर्मेंस में श्रेष्ठता चाहता है तो उपलब्धि में चाहता है ना, तो उपलब्धि अभिप्रेरण। उसके बाद में अभिप्रेरणा की प्रक्रिया का आरंभ होता है आवश्यकताओं से, शुरुआत आवश्यकता से होती है, आवश्यकता जो है ना उससे इसकी शुरुआत होती है। <clears throat> उसके बाद में है कक्षा आठ के बालक को निम्न में से किस मुख्य विशेषता के आधार पर प्रतिभाशाली कहेंगे? उच्च बुद्धि लब्धि के आधार पे। <clears throat> व्यक्तिगत भिन्नता का आधार है कौन सा? मनोवैज्ञानिक रूप से व्यक्तिगत भिन्नता का, तो यहाँ पे बौद्धिक के आगे ना मनोविज्ञान की बात है। तो किसी वस्तु घटना पर ध्यान देने उसे पसंद करने का गुण, तो यह अभिरुचि हो गया, इंटरेस्ट, कि भी किसी पे आप ध्यान दे रहे हैं वस्तु वगैरह पे, तो ये आ जाएगा। अभिक्षमता के लिए कौन सा कथन सही नहीं है? तो भावात्मक पक्ष से संबंधित ये सही नहीं है, बाकी जन्मजात गुण है, विशिष्ट योग्यता है, सफलताओं की ओर तय करती है, ये आ जाएगा। शिक्षा मनोविज्ञान के संदर्भ में कौन सा कथन सर्वाधिक उपयुक्त है? ये चौथा सबसे उपयुक्त है। शिक्षा मनोविज्ञान शैक्षिक परिस्थितियों जो है के मनोवैज्ञानिक आयामों का अध्ययन है। ये अनुभवों का ये आ रहा है ना बालक की बुद्धि, तो ये सबसे ज़्यादा है। शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति को दर्शाने वाला सर्वाधिक सही उत्तर कौन सा है? विकासात्मक मनोविज्ञान, संज्ञानात्मक मनोविज्ञान। शिक्षा मनोविज्ञान के बारे में तो अनुप्रयुक्त है ये, अप्लाइड, ठीक है, अनुप्रयुक्त। व्यवहार में परिवर्तन क्या होता है? वृद्धि, तो मात्रात्मक है ना तो तो वृद्धि है, और गुणात्मक है तो क्या है? विकास है। तो अगला प्रश्न देखो इससे जुड़ा हुआ, वृद्धि के संबंध में कौन सा तथ्य सही नहीं है? वृद्धि मात्रात्मक है, ये तो सही है, ये बात यहाँ देखो, ये प्रश्न यहाँ इसमें। और उसके बाद में वृद्धि के कारण कार्य क्षमता में परिवर्तन होता है, वृद्धि परिपक्व के बाद रुक जाती है, सामान्यतः वृद्धि विकास में योगदान देती है पर हमेशा नहीं, ठीक है। तो वृद्धि के कारण कार्य क्षमता में परिवर्तन होता है, तो ये जो है ना सही नहीं है ना।
वृद्धि के कारण कार्य क्षमता में परिवर्तन होता है, तो ये विकास के कारण होता है। बाकी ये तो सही है, मतलब इन्होंने क्या पूछा है कि सही नहीं है, तो वृद्धि परिपक्वता की बात रुक जाती है, ये भी सही है। सामान्यतः वृद्धि विकास में योगदान देती है पर हमेशा नहीं देती, ये भी सही है, तो ये इस हिसाब से सही नहीं था ना। तो ये दोस्तों थे सौ प्रश्न, हमने कंटिन्यू कर लिए हैं और रिवीजन करवाने का उद्देश्य था कि आप रिवीजन कर लो, और जो तेईस तारीख को पेपर होने वाला है क्या पता यहाँ से भी एक दो सवाल का सीधा फ़ायदा मिल जाए और जीके भी तैयार हो गया आपका इस हिसाब से। धन्यवाद।